बचपन में आपने वो कहानी तो सुनी होगी जब एक बाप ने बोला सभी बेटों को कि जाओ लकड़ियाँ लेके आओ, और उनको कहा कि पहले सिंगल सिंगल करके लकड़ी तोड़ो, और वो उन्होंने आसानी से तोड़ दी। फिर बाद में उनसे बोला गया कि सारी लकड़ियों को इकट्ठा करो और इनको रस्सी बांधो और फिर इन्हें तोड़ने की कोशिश करो, तो उनसे लकड़ी नहीं टूटी थी। ये कहानी का जो बेसिक उन्वान था वो है, वो था इत्तफाक में बरकत है। रीज़न ये है कि जब हम सिंगल एल्गोरिथम को यूज़ करते हैं तो ऑब्वियसली वो बहुत अच्छा एक्यूरेटली परफॉर्म कर सकता है, लेकिन कभी-कभार आपको एक एल्गोरिथम के बजाय अ टीम ऑफ एल्गोरिथम ज़रूरी चाहिए होती है। अ टीम ऑफ एल्गोरिथम क्या होती है और किस तरीके से हम इसको यूटिलाइज करके बेस्ट एल्गोरिथम ले सकते हैं, ये उसी कहानी की तरह काम करता है जैसे इत्तेफाक में बरकत है वाली स्टोरी मैंने अभी आपको बताई। अब होता क्या है कि एंसेंबल करना यानी कि एल्गोरिथम्स को इकट्ठा करना, इसके लिए भी आपको नॉलेज बेस चाहिए होता है कि कौन सा एल्गोरिथम किसके साथ इकट्ठा होगा, क्या क्या टाइप्स होनी चाहिए एल्गोरिथम की, and how we can actually stack them या एग्रीगेट देम या उनको चेन कर सकते हैं। और इन्हीं टेक्निक्स को आज इस लेक्चर में सीखेंगे। मैं स्क्रीन अपनी आपके सामने शेयर करता हूँ and welcome everybody to our today's lecture, जिसका नाम है, क्या नाम है जनाब, ensemble मेथड्स या ensemble एल्गोरिथम। ख़ास तौर पे हम डिसीजन ट्री वाले एल्गोरिथम्स जो हैं उनको देखेंगे, लेकिन we will start now and see के ensemble एल्गोरिथम होते क्या हैं या ensemble मेथड्स होते क्या हैं। सबसे पहली बात यह है कि ensemble या ensemble जब भी आप इसको पढ़ते हैं तो कुछ गोरे इसको ensemble मेथड्स कहते हैं, ensemble मेथड्स बोलते हैं। सो it doesn't matter, आपको स्पेलिंग याद होने चाहिए, that's only thing which happens easily. So ensemble methods is a machine learning technique that combines several base models in order to produce one optimal predictive model. यानी कि आप मल्टीपल मॉडल्स को इकट्ठा करें और उनसे आप एक बेस मॉडल बना लें, इसको बोलते हैं हम ensemble। ठीक है, ensemble मेथड क्या होता है? जब आप मल्टीपल machine learning मॉडल इकट्ठा कर लेते हैं। ये एक छोटी सी मैंने आपको डायग्राम यहाँ पे दिखाई है कि हमने अपने पास ये डेटा लिया, ठीक है, डेटा और तस्वीरें और लेबल्स हमने दे दी, और एक दफ़ा हमने चलाया लॉजिस्टिक रिग्रेशन, उसी के अंदर हमने डिसीजन ट्री चलाया, फिर उसी के अंदर हमने सपोर्ट वेक्टर मशीन को रन किया। जब हमने इन तीनों को रन किया, हमारे पास एक्यूरेसी जो लॉजिस्टिक रिग्रेशन की आई that was 51% के करीब, डिसीजन ट्री की आई हमारे पास 72% के करीब, और एस वी एम की आई 68% के करीब। सो, हमारे पास फर्दर एट the end हमने देखा कि जो एल्गोरिथम हमें सेम रिजल्ट दे रहे हैं हमने उनको इकट्ठा कर लिया, यानी कि जो रिपीटेडली रिजल्ट सेम आ रहे हैं उस एल्गोरि उस रिजल्ट को हमने एट the end अपने पास रख लिया। तो इसके चार स्टेप होते हैं। बेसिकली डेटा आप देते हैं, लर्निंग एल्गोरिथम्स आप देते हैं, फिर आप प्रेडिक्शन करते हैं, and then at the end आप एग्रीगेट करते हैं अपने रिजल्ट को बेस्ड ऑन the task. अब यहाँ पे इस पूरी डायग्राम को देखने के लिए मैं अपना कैमरा जो है इसे यहाँ पे रोक बंद करता हूँ और अपने लोगों को भी यहाँ से रोकते हैं।
Now you can have a look कि हमारे पास logistic regression, decision tree and S V M इस तरीके से काम करते हैं, और डॉग एंड डॉग को जब प्रिडिक्ट किया उसने तो एट द एंड हमारे पास ये वाला जो रिजल्ट है एग्रीगेट करके आ गया, क्योंकि ये दो दफ़ा आ रहा था। मीन या मॉड हम लेते हैं फॉर क्लासिफिकेशन या regression. Okay, so ensemble method की हमें समझ लगी। तीन किस्म के तरीके होते हैं एल्गोरिथम्स को ensemble करने के या इकट्ठा करने के। वो तीन किस्म के तरीके कौन-कौन से हैं? बेसिकली आपके पास पहला तरीका है bagging का, यानी कि आप बूटस्ट्रैप एग्रीगेशन उसकी कर लेते हैं। bagging क्या होती है कि आप उनको वन बाय वन करके रिजल्ट को जो है वो, अ, डिवाइड कर देते हैं सभी आपके जितने भी एल्गोरिथम हैं, और फिर उनसे फाइनली आप अपना रिजल्ट लेते हैं। bagging को हम और भी अच्छे तरीके से पढ़ेंगे। boosting हमारे पास है कि आप एक रिजल्ट लेते हैं, उसमें जो भी वेरिएशन आती है उसको कम करते हैं, फिर अगले की तरफ जाते हैं, अगले की तरफ जाते हैं और उसको बूस्ट करते हैं। boosting की एग्जांपल मैं ऐसे दूंगा और bagging की एग्जांपल मैं ऐसे दूंगा कि आपने अगर एक दर्जन अंडे लिए, एक दर्जन अंडे लेने के बाद आपने अगर उसको एक शॉपर में डाल लिया, वो नीचे से जो अंडे नज़र आ रहे हैं वो बेसिकली उस शॉपर के अंदर वो bagging की है, आपने बैग के अंदर चीज़ें डाल दी हैं, उसको हम bagging बोलते हैं, ठीक है। और इसको समझेंगे कैसे, मैं अभी आपको आने वाले, अ, जो स्लाइड्स हैं उसके अंदर दिखाता हूँ। boosting क्या होती है कि आप उस एक अंडे की परफॉर्मेंस देखो, उसके ऊपर दूसरे की, फिर तीसरे की, फिर चौथे की, फिर पांचवें की, फिर छठे की, फिर सातवें की। तो आप एक, एक के बाद दूसरे में जब जाएं तो आपकी परफॉर्मेंस बूस्ट करनी चाहिए। इसकी मिसाल मैं ऐसे देता हूं कि जब आप गाड़ी चलाते हैं स्टार्ट में वो स्लो स्पीड होती है, लेकिन आहिस्ता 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 जब किसी आप दूर दराज इलाके में जा रहे होते हैं तो वो स्पीड तेज़ होनी स्टार्ट हो जाती है। सो ये नहीं होता कि आपने पहले गाड़ी चलाई शूं करके आपकी 120 पे स्पीड चली गई, ऐसा नहीं होता। आप स्टार्ट से हल्की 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 रेस देते जाएंगे, एक्सेलरेटर देते जाएंगे, गैस छोड़ते जाएंगे। गैस छोड़ना मतलब गैसोलीन जो उसके अंदर होती है, अ, क्या होती है, गैस, गैस बिल्कुल, जो जिसको पेट्रोल भी बोलते हैं। अगर आप एक्सेलरेटर को गैस बोलें तो उसको अगर आप प्रेस करते हैं तो वो स्पीड इंक्रीज करती जाएगी। So this is something like boosting. फिर आता है आपके पास स्टैकिंग। स्टैकिंग क्या होता है? तय दर तय चीज़ों को स्टैक करना और उसको जनरलाइज करना। ये तीन मेथड्स होते हैं ensemble एल्गोरिथम को बनाने के। अब हम देखते हैं कि हमारे पास bootstraping क्या होती है या बूटस्ट्रैप एग्रीगेटिंग क्या होती है, ठीक है। bagging जो है ये बेसिकली रिड्यूस करती है variance and helps to avoid overfitting. सबसे पहली चीज़ ये है कि ओवरफिटिंग से ये हमें बचाएगी। देखें, हमने पहली बात तो ये है कि हमने एल्गोरिथम्स को इकट्ठा इस वजह से किया है कि हमारे पास डेटा जो है वो प्योर एक्यूरेटली है, मॉडल जनरलाइज्ड हो, ना तो वो ओवरफिट हो ना अंडरफिट हो। तो पहली बात तो ये कि कोई भी एक तरीका, bagging हो, boosting हो, एग्री, अ, स्टैकिंग हो, इन तीनों तरीकों में से कोई भी यूज़ करेंगे आपकी ओवरफिटिंग या अंडरफिटिंग जो है उसको रिड्यूस करेगा, ठीक है। फिर वेरिएशन क्या है? वेरिएशन होती है range of accuracy from one point to another. जैसे स्टैंडर्ड डेविएशन है, वेरिएंस है किसी भी एक पॉइंट का, उसकी बेस पे आप क्या करते हैं, इस एल्गोरिथम को यूटिलाइज करते हैं। So if you look here, bagging reduces the variance and helps to avoid overfitting. पहली चीज़ ये। Bagging also involves creating multiple subsets of the original data set with replacement, ठीक है। अब होता क्या है कि आपने फॉर एग्जाम्पल आप ट्रीज को इकट्ठा कर रहे हैं, जो डिसीजन ट्री एल्गोरिथम हमने पिछले लेक्चर में देखा था, आप एक ट्री को यहाँ पे रख रहे हैं, दूसरे ट्री को आपने यहाँ पे बना लिया, ये दो ट्रीज आपके पास आ गए, तो पूरे के पूरे डेटा को इन दो ट्रीज में डिवाइड कर दिया जाएगा। यानी कि अगर मेरे पास हज़ार रोज़ हैं, हज़ार में से कुछ यहाँ पे आएंगी, कुछ यहाँ पे आएंगी, ठीक है। फिर सेकंड स्टेप में ये होगा, सिर्फ डेटा ही नहीं डिवाइड होगा, फीचर्स भी डिवाइड हो जाएंगे, ठीक है, रैंडमाइज्ड फीचर डिवीजन हो जाएगी, डिवीजन हो जाएगी। सो क्या होगा, कुछ डेटा यहाँ पे आ गया, कुछ यहाँ पे आ गया, कुछ एक्यूरेसी हमारे से यहाँ पे आएगी, कुछ यहाँ पे आएगी। एट the end हम क्या करेंगे, इन दोनों ट्रीज की आउटपुट को जोड़ देंगे। That is called bagging. अब इसको पढ़ते हैं फिर से। Create multiple subsets of, of the original data set with replacement, जिसको हम bootstraping बोलते हैं, ठीक है। Training a model on each subset, फिर हमने हर एक सबसेट ऑफ the data जो हमने बनाया है उस पर सेपरेटली मॉडल को ट्रेन करना है। And then aggregating their predictions, फिर उनकी प्रेडिक्शंस को एग्रीगेट कर लेना है। इसकी कॉमन एग्जांपल है random forest एल्गोरिथम। जब आप random forest एल्गोरिथम, जो आज का हमारा मेन टॉपिक भी है, जब आप उसको स्टडी करते हैं तो आप बेसिकली bagging कर रहे होते हैं। bagging क्या है, ये मांगने वाला काम नहीं है कि मैं यहाँ पे मांगने नहीं आया, this is bagging, यानी कि चीज़ों को डिफरेंट हिस्सों में डिवाइड कर देना और फिर उसको लेके चलना। इसकी मिसाल मैं ऐसे देता हूँ, आपके पास एक रॉ मटीरियल पड़ा हुआ है, तकरीबन डेढ़ सौ के जी चावल है, एक सौ पचास के जी चावल पड़े हुए हैं आपके पास। आप कहते हैं कि यार अब मैंने क्या करना है, इन चावलों को एक जगह से दूसरी जगह पे लेके जाना विद एफिशिएंट मेथड के कुछ ज़ाया भी ना हो और जितने भी लोग हमारे पास हैं इसको आसानी से कैरी भी कर सकें, we don't need any heavy machinery for that. तो आप क्या करते हैं, उसकी bagging करते हैं, यानी कि उनको पैक करके फिर आप ट्रांसपोर्ट कर सकते हैं। आप दस दस पंद्रह पंद्रह किलो भी एक एक बंदा उठा सकता है यूजिंग बैगिंग्स, या बार बार आके भी उठा सकते हैं। इसकी एक और मिसाल दे देता हूँ। आप ईद उल अज़हा पे क्या करते हैं, कुर्बानी करते हैं ना, तो आप क्या कर रहे होते हैं, बेसिकली गोश्त के बराबर के शापर बना रहे होते हैं ताकि हर किसी को पूरा पूरा गोश्त जो है वो पहुंचे। एट the end वो एक ही कुर्बानी का लफ्ज़ उसके लिए यूज़ किया जाता है। इससे मुराद ये है कि आप हर सबसेट को जब पकाएं, उस एक जो गोश्त का एक शॉपर है वो अगर आपके घर में है, साथ वालों के घर में है, उसके साथ वाले घर में है, तो उनके पकाने का टेस्ट डिफरेंट होगा, बट एट the end उसका सोर्स सेम है, ठीक है। सो अगर आप ऐसा करें कि सारे जितने भी आपने शॉपर बनाए हैं, ठीक है, जो घरों में तकसीम किए हैं, उनसे पूछें कि हमारा गोश्त कैसा बना, वो बताएं अगर आपको अच्छा बना, कुछ कहेंगे बस ठीक था, कुछ कहेंगे फ़लाँ चीज़ नहीं ठीक थी, जवान नहीं था जानवर या बच्चा नहीं था, उम्र ज़्यादा थी जानवर की। सो इन these, these outputs को जब आप इकट्ठा करके एक फाइनल रिजल्ट निकालें, ये बेसिकली bagging होती है। कॉमन एग्जाम्पल इसकी random forest एल्गोरिथम है, जिसको आज हम देखेंगे भी। सेकंड स्टेप पे चलते हैं, which is called boosting. Boosting क्या है? Boosting focuses on turning weak learners into strong ones iteratively. Iteratively क्या होता है?
वीक लर्नर्स मतलब ये कि आपने कई ट्रीज इकट्ठे किए, ठीक है, और उनमें से जो वीक लर्नर्स हैं, यानी कि जिन ट्रीज में अभी तक इम्प्योरिटी, जिनी इम्प्योरिटी और इंफॉर्मेशन गेन जो है उसका कम है, इम्प्योरिटी ज़्यादा है, आप उनको क्या करते हैं, इटरेटिवली सेट करते हैं। यानी कि आपने दस ट्रीज बनाए, दस के दस ट्रीज जो हैं बारी बारी अगर चल रहे हैं, जो सबसे इम्प्योर होंगे आप उन पे ज़्यादा फोकस करेंगे, यानी कि जहाँ से आपका डेटा कम आ रहा है उस पर ज़्यादा फोकस होता है। तो इससे क्या होता है, बेसिकली जो अच्छा सीख गए हैं पहले स्टेप में आप उनको इग्नोर करते हैं और उन पे ज़्यादा फोकस कर रहे हैं जो सही नहीं सीखे। इसकी मिसाल देता हूँ, क्लास के अंदर बच्चे होते हैं ना, कुछ बच्चे अच्छा सीख रहे होते हैं, कुछ अच्छे नहीं सीख रहे होते। तो boosting का क्या मतलब है? boosting का मतलब ये है कि जो अच्छा काम कर रहे हैं वो तो अच्छी बात है, that's good, लेकिन आपकी अटेंशन ज़्यादा उनकी तरफ हो जाए जो वीक लर्नर्स हैं, ताकि वो भी अच्छा काम कर सके, ताकि हमारी एक टीम वर्क चल सके, जिसको हम boosting बोलते हैं। इसकी मिसाल मैं ऐसे देता हूँ कि फुटबॉल की टीम के अंदर जब ग्यारह प्लेयर खेल रहे होते हैं तो क्या होता है, वीक जो प्लेयर्स होते हैं कोच की यही अटेंशन होती है कि यार इनको और भी भगाया जाए और उनको कहा जाए कि फास्ट हो जाए। On the other side cricket की टीम के अंदर सिर्फ दो प्लेयर जब वो बॉलिंग बैट्स बैटिंग कर रहे होते हैं, सो वो सारी की सारी टीम को आप एक्टिव नहीं कर सकते, ठीक है। सो यहाँ पे एग्जाम्पल आप फुटबॉल ग्राउंड की लें ताकि आपको क्लियर हो जाए। So boosting focuses on turning weak learners into strong ones iteratively. Iteratively का मतलब होता है तय दर तय, यानी कि आपने एक इटरेशन की है, वो सही काम नहीं किया, फिर आप उन्हें कहते हैं अच्छा भाई दोबारा से आओ, फिर दोबारा से ट्रेन करो, फिर दोबारा से ट्रेन करो। इटरेशन का मतलब ये होता है कि आप जब पेंट करते हैं ना अपने घर में, आप पहला कोट करते हैं वो कुछ बहुत साफ क्लियर नज़र नहीं आ जाती, फिर दूसरा कोट करते हैं उसकी बेस बना बनने के बाद, फिर तीसरा करते हैं, अनटिल अनलेस वो फाइनलाइज्ड फिनिश फॉर्म में ना आ जाए। So this is called iteration, ठीक है। अब इटरेशन क्या है? Iteration is boosting focuses on turning weak learners into strong one iteratively, ठीक है, बार बार उस पर काम करके। ये क्या करता है, it adjust the weight of an observation based on the last classification, ठीक है। जो एक ट्री ने क्लासीफाई कर दिया, जो नेक्स्ट ट्री आएगा वो लास्ट क्लासिफिकेशन की बेस पे एडजस्ट करेगा कि कौन सी चीज़ को काउंट नहीं किया गया, ठीक है। And then it if an observation was classified incorrectly, अगर कोई ऑब्जर्वेशन इनकरेक्टली क्लासीफाई हुई, it tries to increase the weight of this observation and vice versa. तो क्या होता है, अगर आपकी इनकरेक्ट कोई ऑब्जर्वेशन आ गई, जैसे फॉर एग्जांपल बिल्ली की तस्वीर थी, उसने कह दिया डॉग है, तो ये क्या करेगा, दोबारा से चेक करेगा उसे कि गलती के चांसेस कम हो जाएं। इसका मतलब है कि ये ऑटोमेटिकली अडेप्ट करता है इनकरेक्ट मेजर्स को काउंट करके उनको करेक्ट करने में। इसका मतलब ये हुआ कि ये अपने आप को सुधारने की कोशिश करता है, ठीक है। So on the other side example include adaptive boosting या adaboost, ग्रेडियंट boosting या जीबी, एंड एक्सजी boosting यानी कि xgboost यानी कि एक्सट्रीम ग्रेडियंट बूस्ट। तो ये तीन एल्गोरिथम है जो इसके अंदर आते हैं, जो आने वाले दिनों में हम पढ़ेंगे, ठीक है। तो ये boosting के अंदर आ जाते हैं। तो bagging एंड boosting दो इंपॉर्टेंट टर्मिनोलॉजीज हैं जो ज़्यादातर यूज़ होती हैं। स्टैकिंग तीसरी है।
स्टैकिंग क्या होती है? ये इन्वॉल्व करती है training a new model to combine the predictions of several base models, ठीक है। स्टैक करना यानी कि सेवरल बेस मॉडल्स को हम इसके ऊपर ट्रेन करते हैं। फॉर एग्जांपल ये जो एग्जांपल मैंने यहाँ पे आपको दी थी स्टार्ट में, हमारे पास लॉजिस्टिक रिग्रेशन भी है, डिसीजन ट्री भी है, एस वी एम भी है। इन तीनों को स्टैक करके आप चलाते हैं, ठीक है। जो बेस्ट रिजल्ट दे आप उसको यहाँ पे यूज़ कर लेते हैं। So stacking is very easy. Let me see, okay it was here. So stacking involves training a new model to combine the predictions of several base models, यानी कि पिछले वालों की प्रेडिक्शन की बेस पे कंबाइन करके एग्रीगेट करके एक नया मॉडल आप ट्रेन कर दें, ठीक है। It typically involves two levels of models. पहले आपने कुछ मॉडल लिए, उनकी प्रेडिक्शंस ली, जो प्रेडिक्शन आ गई है उससे भी आगे एक मॉडल चलाना, स्टैक करना। पहला मॉडल, दूसरा मॉडल स्टैक हो गया। सो, पहले मॉडल को जब कंप्लीटली ए टू जी आप चलाएंगे, दूसरा मॉडल उसके बाद आएगा, ठीक है। So keep in mind that thing. It typically involves two levels of models, base level and the meta model, and a meta model that makes the final prediction based on the base level models output. अब ये कहाँ पे यूज़ होगा? जब आप डीप लर्निंग के एल्गोरिथम देखेंगे उसके अंदर आप डिफरेंट किस्म के मल्टी लेयर परसेप्ट्रॉन्स जो हैं वो बनाते हैं। उसमें क्या होता है, पहले आपने एक मॉडल यूज़ किया, फिर उससे ऊपर दूसरा आ जाता है, फिर तीसरा, फिर चौथा। इट्स अप टू यू कि कितनी लेयर्स बनानी है, जितनी लेयर्स उतनी ज़्यादा एक्यूरेसी होती जाती है। बट फॉर नाउ स्टैकिंग को हम यहीं पे देखेंगे। सो, हमारे पास तीन बेसिक एंसेम्बल के एल्गोरिथम्स होते हैं। पहला bagging, not booging, bagging, bootstrap aggregation, second one is boosting, the third one is stacking और स्टैक्ड जनरलाइजेशन। अब हमने ये यूज़ क्यों करने हैं? पहली बात तो ये है कि हमें समझ आ गई bagging, boosting या स्टैकिंग ये मल्टीपल मॉडल्स को यूज़ करके बनाते हैं। हम इनको इस वजह से यूज़ करते हैं कि ताकि एक्यूरेसी अच्छी आए, यानी कि ensemble methods often provides higher accuracy than single model. समझ आ गई बात की? यानी कि जो सिंगल मॉडल है उनसे बहुत अच्छा काम करते हैं और इनकी जो स्ट्रेंथ है कंपनसेट करती है फॉर इंडिविजुअल वीकनेस। अगर एक मॉडल के अंदर कोई इंडिविजुअल वीकनेस हो तो ये उसको कंपनसेट करती है। स्टेबिलिटी का मतलब क्या है? They are less prone to error due to a variance in the data, ठीक है, मेकिंग देम मोर रिलायबल। यानी कि जितना भी आपका वेरिएंस होगा ना डेटा का, जब आप उसको डिवाइड करते हैं डेटा को, फॉर एग्जांपल मेरा डेटा ये पूरा है, इसको मैं अगर इतना डिवाइड करके एक, एक स्टैक को दे दूं, दूसरा, तीसरा, चौथा, चार जगहों पे जब डिफरेंट मॉडल चलेंगे तो डेटा में से वेरिएंस शॉर्ट हो जाएगा, ठीक है। जब वेरिएंस कम होगा तो एरर कम होगी। इसका मतलब है कि जो हमारे कोने वाले पॉइंट्स होते हैं उनको भी एक मॉडल एडजस्टमेंट के थ्रू आप यूज़ कर सकते हैं। So model will be more stable, less error prone. And then reduce overfitting का मतलब ये है कि ये वाला मॉडल जो है आपका ये ओवरफिटिंग को रिड्यूस कर देता है, यानी कि techniques like bagging and boosting help in reducing overfitting, making models more generalizable. क्यों? क्योंकि ये मल्टीपल सेट्स ऑफ डेटा पे चलता है, इस वजह से ये मॉडल मोर जनरलाइज होता है, ठीक है। सो ये तीन इसकी बेसिक जो है हमारे पास यूज़र एप्लीके यूज़र एडवांटेजेस हैं, ठीक है। फिर हमारे पास जो अगला आता है application of ensemble algorithm, ensemble या ensemble जो भी आप बोल दें। Ensemble methods are use to, किस वजह से यूज़ होते हैं, are used across a wide variety और रेंज ऑफ फील्ड्स, यानी कि फाइनेंस के अंदर for credit scoring and algorithmic training. आप फाइनेंस के अंदर यानी कि अगर बैंकिंग अगर क्रेडिट स्कोर देना चाहे आपको तो आप वहाँ पे इसे यूज़ कर सकते हैं। हेल्थ केयर सिस्टम में डिजीज़ प्रेडिक्शन के लिए एंड डायग्नोसिस के लिए random forest और डिफरेंट किस्म के एल्गोरिथम बहुत ज़्यादा यूज़ होते हैं। In e commerce for recommendation systems, ठीक है, जैसे अमेजोन या दराज पे अगर आपके सामने कोई पोस्ट आ रही है या फाइवर पे आ रही है डिफरेंट किस्म की पोस्टें, जब लोग अपनी सर्विसेज या प्रोडक्ट्स वहाँ पे रख रहे हैं, then you can use these kind of algorithms to train them. यही नहीं, इनके फ़ायदे तो बहुत हैं। अब आपके दिमाग में आ रहा होगा यार इतने ज़्यादा फ़ायदे हैं तो हम दूसरों को क्यों यूज़ करें। ओ भाई मेरी बात सुनो, सिर्फ फ़ायदे नहीं हैं, इसके नुकसानात और चैलेंजेस भी हैं जो इनको कॉम्प्लिकेटेड बनाते हैं। वो नुकसानात क्या हैं? वो हैं जनाबे वाला, सबसे पहला नुकसान कम्प्लेक्सिटी है, यानी कि ensemble मेथड क्या करते हैं, ये ज़्यादा कम्प्लेक्स हो जाते हैं क्योंकि आप जब मल्टीपल मेथड्स को या मॉडल्स को स्टैक करते हैं तो आपका मॉडल जो है वो कम्प्लेक्स हो जाएगा। And computationally expensive than single model. अगर सिंगल मॉडल को चलाने में आपका टाइम लगता है से फॉर एग्जांपल तीन से पाँच मिनट फॉर ट्रेनिंग, इसको ज़्यादा लगेगा, इवन मिनट्स या आपके आवर्स भी लग सकते हैं। तो ज़ाहिर बात है जब कम्प्लेक्स मॉडल होगा जहाँ पे आप एक ट्री चला रहे हैं, ठीक है, और एक ट्री के सब ट्री हैं सौ, अगर उसी तरह के आप सौ ट्री और चलाएंगे जहाँ पे वो तीन मिनट लगे हैं उसको सौ से मल्टीप्लाई करें तीन सौ मिनट लग जाएंगे उसी एक मॉडल को ट्रेन करने में। यही नहीं, अभी और सुनिए, तीन सौ ट्रीज की आउटपुट को भी आपने एग्रीगेट करना है ना, और उनको आपने मीन मीडियन मॉड में कन्वर्ट भी करना है, it will take even more time. So complex and आपकी जो कंप्यूटेशनली एक्सपेंसिव है। इंटरप्रेट करना इनको कंप्लेक्सिटी जितनी इंक्रीज करती जाएगी उतना ही मॉडल को हार्ड होगा इंटरप्रेट करना। इस वजह से जिनका बेसिक नॉलेज नहीं है machine learning का, उनको ensemble algorithms की समझ ही नहीं आती और वो इनकी तरफ आते ही बहुत कम है, सिर्फ लगाना जानते हैं, इसको इंटरप्रेट करना नहीं जानते। इस वजह से मैं आपको पहले बता देता हूँ कि ये जो एल्गोरिथम्स हैं, खासतौर पे random forest, XGBoost, adaptive boost and gradient boosting, ये चार जो एल्गोरिथम है ये आपको अच्छे से आने चाहिए। अगर आपको ये आ जाते हैं then actually you can overcome many problems in machine learning, खासतौर पे आप किस तरीके से मॉडल को इंटरप्रेट करते हैं, ठीक है। और यही नहीं, पैरामीटर ट्यूनिंग जो है ये careful tuning of parameters and selection of appropriate base learners इसकी चाहिए होती है। से फॉर एग्जांपल आपने एक random forest बनाया मल्टीपल ट्रीज़ को यूज़ करके, सो ट्रीज़ जब मिलते हैं एक जंगल बनता है, ज़ाहिर बात है, तो हर ट्री की सेपरेट पैरामीटर ट्यूनिंग अगर आप कर रहे हैं, आपको पता होना चाहिए कि मैंने सब ट्री की वैल्यू इतनी रखनी है कि मेरा फाइनल जो है एल्गोरिथम वो बहुत ही बड़ा ना हो जाए। So we need to be very careful about that, ठीक है।
तो ये हैं जी तीन इसके चैलेंजेस। होपफुली ये चैलेंजेस की आपको समझ आ गई होगी कि चैलेंजेस बहुत मैटर करते हैं जब आप किसी भी एल्गोरिथम को स्टडी कर रहे होते हैं, ठीक है। अब यहाँ पे चेक कीजिएगा, अगर मैं ensemble algorithms या ensemble algorithm की बात करूं तो these algorithms are a powerful tool in a data scientist arsenal. आपका अगर आर्सेनल आप कोई बना रहे हैं ना, यानी कि आपका टूल पैक आप बना रहे हैं, अगर आपको ensemble algorithm की समझ आ जाती है, बिलीव मी, रिसर्च ने साबित किया है कि ensemble algorithm sometimes can even perform better than neural networks. Neural network deep learner, deep learners होते हैं और वो अपने आप को करेक्ट भी करते हैं। यही खासियत इनके अंदर भी है because of the variance adjustment. तो लोग अक्सर औकात अभी तक random forest xgboost पे रिलाई करते हैं और काफ़ी ज़्यादा ऐप्स और मॉडल्स खासतौर पे प्रोसेस बेस्ड मॉडल के बाद जो आते हैं यहाँ पे for machine learning task in in से फॉर एग्जांपल एग्रीकल्चर सेक्टर या एनवायरमेंटल सेक्टर, वहाँ पे अभी तक ये random forest और xgboost वगैरह यूज़ होते हैं, but very finely tuned models. तो आप खुद अंदाज़ा लगाएं कि अगर डेटा साइंस साइंटिस्ट आप बनने जा रहे हैं तो आपके आर्सेनल में ये होना ज़रूरी है। ये क्या करते हैं, इन्हांस्ड एक्यूरेसी आपको देते हैं, ठीक है, एंड यही नहीं, रोबस्टनेस, जनरलाइजेबिलिटी, ये दो चीज़ें भी देते हैं। यानी कि ओवरफिटिंग का कॉन्सेप्ट तो आप भूल जाए ना, जब आप इनको लगा रहे होते हैं तो ओवरफिटिंग बहुत कम चांसेस हैं डेटा के ओवरफिट होने के या मॉडल के ओवरफिट होने के। सो एक तो मॉडल जनरलाइज रहता है, यानी कि आपके प्रेडिक्शन अच्छी आती हैं, रोबस्ट रहता है। रोबस्ट का मतलब है डेटा जैसा मर्जी दे दो, they will rely on that data. Even non linear data can be actually accepted in these models. By understanding and utilizing these techniques, one can significantly improve the performance of machine learning models in various real-world applications. So, जनाबे वाला, अगर आप ensemble algorithms, bagging, boosting, stacking, ये तीन किस्म की जो टाइप्स हैं इनको समझ आते हैं तो आप मल्टीपल एल्गोरिथम्स को इकट्ठा करके यूज़ कर सकते हैं। आप उन एल्गोरिथम्स को यूज़ करके अपने मॉडल की एक्यूरेसी इंक्रीज़ कर सकते हैं। अपने मॉडल की सिर्फ एक्यूरेसी ही नहीं, आप अपने मॉडल की प्रेडिक्शंस को बहुत ही जनरलाइज लेवल पे लेके जा सकते हैं कि कोई भी डेटा आ जाए ईजिली प्रेडिक्टेबल हो और वो नियर टू रियलिटी हो। That's the topic of today, ensemble algorithm या ensemble algorithm. यहाँ तक आपको समझ आ गई होगी कि ensemble methods और ensemble algorithms कौन-कौन से होते हैं। अब हम अपने नेक्स्ट टॉपिक पे चलते हैं।